आज आपको ये बताने वाला हूँ bilaspur university का डिग्री कैसे अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आप कोई भी कोर्स कर रहे हैं bilaspur university के अंदर तो आप डिग्री अप्लाई करना चाहते हैं, इसके लिए मैं आपको इस वीडियो में प्रोसेस बताने वाला हूँ कैसे आप एक मिनट में अपना डिग्री बनवा सकते हैं, कैसे अप्लाई, कैसे Download कर सकते हैं, ये जानकारी आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। जैसे कि दोस्तों सबसे पहला डिजी लॉकर। डिजी लॉकर क्या है? डिजी लॉकर जैसे कि दोस्तों क्या है और किस तरह इसका करें इस्तेमाल। तो दोस्तों जैसे कि अगर आप कोई ज़रूरी डॉक्यूमेंट खो जाए तो आपको फिर से नए डॉक्यूमेंट बनाने में दफ्तरों के चक्कर लगाना पड़ सकता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपने डॉक्यूमेंट को डिजिटल सुरक्षित रख सकते हैं? ज़रूरत पड़ने पर आप इसे कहीं भी इस्तेमाल भी कर सकते हैं। सरकार ने इसके लिए डिजी लॉकर की सुविधा प्रदान की है। डिजी लॉकर को आप अपने आधार कार्ड के ज़रिए एक्टिवेट कर सकते हैं, इसका कहीं भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मतलब दोस्तों मेरे कहने का मतलब ये है कि आप डिजी लॉकर से आपका अगर याद भी है डॉक्यूमेंट, जैसे कि आपका आधार कार्ड नंबर, तो भी आप यहाँ पर Download कर सकते हैं। अगर आपका ड्राइविंग लाइसेंस खो जाता है या वोटर आईडी खो खो जाता है या कोई भी पासपोर्ट खो जाता है तो आप डिजी लॉकर के माध्यम से अपना नंबर डाल अपना नंबर डालकर जो उसका नंबर होता है, आधार नंबर होता है, पैन कार्ड नंबर होता है, उस नंबर को डालकर भी यहाँ पर अपना पीडीएफ जनरेट कर सकते हैं। कोई भी मार्कशीट हो वो भी आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर रीजनल डॉक्यूमेंट रहता है, आप यहाँ पर ले सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले दोस्तों आपको कैसे है इसमें साइन अप करना है, कैसे लॉगिन करना है और आप कैसे bilaspur university या अटल बिहारी का उसका आप डिग्री प्राप्त कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। सबसे पहला चीज़ आपको यहाँ पर से कोई भी ब्राउज़र ओपन करना है। ब्राउज़र ओपन करने के बाद वहाँ पर सर्च करना है digi locker dot government dot in करके। इसका लिंक वीडियो के आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा दोस्तों। जैसे कि आपको इस तरह का पोर्टल मिलेगा डिजी लॉकर का, ठीक है। इसमें सबसे पहला चीज़ आपको ध्यान देना है यहाँ पर साइन अप और साइन इन। अगर आपके पास अकाउंट क्रिएट नहीं है तो आपको अकाउंट क्रिएट कर लेना है। यहाँ पर साइन इन करके ऑप्शन है, यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलता है, मोबाइल, यूजर नेम, आधार। अगर आप यहाँ पर एक्टिवेट करना चाहते हैं, नया अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ठीक है। जैसे अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, उसके बाद आपको मेल डालना है, ठीक है। उसके बाद मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी और छः डिजिट का आपको पिन डिजाइन करना है, ठीक है। जैसे कि दोस्तों अगर आप डायरेक्ट करना चाहते हैं तो यहाँ पास भी कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पास आधार नंबर डाल रहा हूँ और आधार नंबर डालने के बाद जो भी यहाँ पास मोबाइल नंबर लिंक रहेगा आधार कार्ड में, इसमें एक ओटीपी आएगा दोस्तों, जिसके मैं नेक्स्ट कर रहा हूँ यहाँ पर, ठीक है। नेक्स्ट करने के बाद जो यहाँ पर रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है आधार कार्ड से, उसमें एक ओटीपी आएगा। तो मेरा ओटीपी आ चुका है दोस्तों, मैं ओटीपी को फिल कर लेता हूँ। ये दोस्तों उसके बाद आपको क्या करना है, सबमिट कर देना है। जब आप सबमिट करेंगे तो आपको यहाँ पर सिक्योरिटी पिन मांगेगा, ठीक है। तो आप नए पिन जनरेट कर सकते हैं, वेरीफाई कर लेना है आपको, ठीक है। अगर आपको याद नहीं है तो आप अपने हिसाब से कर लेना है दोस्तों। तो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से डाल रहा हूँ।
ये दोस्तों जैसे कि लॉगिन हो चुका है दोस्तों, आप पोर्टल ओपन भी हो चुका है, आपस मेरा प्रोफाइल भी आ चुका है। आप देख सकते हैं इशू डॉक्यूमेंट, सर्च डॉक्यूमेंट, ठीक है। अब मेरा डॉक्यूमेंट क्या क्या यहाँ पर अपलोड है अभी तक, ठीक है, ये मैं यहाँ पर चेक कर लेता हूँ। पहले यहाँ पर क्लिक करेंगे डॉक्यूमेंट पर, देख सकते हैं मेरा आधार कार्ड है, ठीक है, आपस पैन कार्ड, एलपीजी कार्ड है, स्किल सर्टिफिकेट है सीएससी का, ठीक है। जो भी यहाँ पर सर्टिफिकेट मेरा डाउनलोड है आप देख सकते हैं पूरे डॉक्यूमेंट मैं कहीं भी यहाँ पर यूज कर सकता हूँ। अगर दसवीं के मार्कशीट, टेंथ क्लास का, बारहवीं का मार्कशीट है तो यह सभी चीज़ आपको वापस मिल जाएगा, ठीक है। तो ये दोस्तों जैसे कि ये आप जैसे कि सबसे पहला अगर कोई भी अपना डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करना चाहते हैं या डिग्री यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं जैसे bilaspur university का, तो आपको क्या करना है, जैसे bilaspur university यहाँ पर सर्च करेंगे, ठीक है। यहाँ पर सर्च कर लेता हूँ bilaspur university. अभी लोगों को bilaspur university का डिग्री अगर लेना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे bilaspur university. दोस्तों यहाँ पर नेट प्रॉब्लम चल रहा है, इस कारण से स्लो है, वेट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर सर्च कर लेते हैं। सर्च करने के बाद दोस्तों यहाँ पर ऑप्शन आएगा bilaspur university का अटल बिहारी, ठीक है, वेट कर लेते हैं। ये दोस्तों ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी विश्वविद्यालय, ठीक है, यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये ऑप्शन दिया है। आप Degree Certificate, डिप्लोमा सर्टिफिकेट, ठीक है, आप जो भी यहाँ पर अप्लाई करना चाहते हैं वापस कर सकते हैं। जैसे कि मैं डिप्लोमा कर रहा हूँ, यहाँ पर मेरा नाम आर I D आधार कार्ड के थ्रू आ जाएगा, आपके डेट ऑफ बर्थ आ जाएगा। आप यहाँ पर डालना है रोल नंबर, जो भी आपका मार्कशीट का रोल नंबर है उसको डालना है, और उसके बाद रजिस्ट्रेशन नंबर, मतलब रजिस्ट्रेशन नंबर का मतलब ये होता है जो इनरोलमेंट नंबर होता है इसको आप डालना है, ठीक है। इसके बाद ईयर, आपका कौन से ईयर में आप पास आउट हुए हैं, ठीक है, उसको डालकर आपको क्या करना है, यहाँ पर ओके करना है। और ओके करने के बाद यहाँ पर डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे। जब डॉक्यूमेंट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबमिट हो जाएगा। सबमिट होने के बाद ऑटोमेटिक जनरेट हो जाएगा ये डिग्री आपका, ठीक है। जब डिग्री उसके बाद आपका सबमिट होगा तो यहाँ पर ऑप्शन आ जाएगा Download करने का, ऐसा Download करने का ऑप्शन आएगा जिसमें Download कर सकते हैं। ये मतलब bilaspur university का कोई भी अगर आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पर से अप्लाई करना चाहता है तो तुरंत ही आपका यहाँ पर ऑटोमेटिक जनरेट हो जाता है और यहाँ पर bilaspur university का भी आप अटल बिहारी का डिग्री प्राप्त कर सकते हैं। तो यह दोस्तों, अगर और कोई भी जानकारी चाहिए तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं और कोई भी प्रॉब्लम आता है तो कमेंट बॉक्स भी में कर सकते हैं।